नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
JSSC ने अभ्यर्थियों से की अपील, नौकरी का लालच देने वाले दलालों से रहे सावधान। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने अभ्यर्थियों को दलालों से सावधान किया है। आयोग ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर कहा है कि आयोग को अब तक ऐसी कोई शिकायत नहीं मिली है, परंतु ऐसी अफवाह सुनने को जरूर मिली है। इससे इतर धोखाधड़ी करने वाले कुछ तत्व नियुक्तियों को लेकर होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा के परीक्षार्थियों को नियुक्ति का धोखा देकर उनके प्रवेश पत्र सहित मूल शैक्षणिक अभिलेख एवं राशि ठग लेते हैं। आयोग ने परीक्षार्थियों एवं उनके अभिभावकों को सचेत करते हुए ऐसे धोखेबाजों के झांसे में नहीं आने की अपील की। आयोग ने कहा है कि यदि कोई भी व्यक्ति आयोग के किसी भी स्तर के कर्मी या पदाधिकारी से पहचान होने अथवा आउटसोर्सिंग एजेंसी के किसी भी व्यक्ति से पहचान होने का दावा करते हुए कोई मदद पहुंचाने की बात कर मूल शैक्षणिक अभिलेख या अवैध राशि मांगता है तो अविलंब इसकी सूचना आयोग को दे। Cm Hemant की अध्यक्षता में टीएसी की बैठक। सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में झारखंड मंत्रालय में जनजातीय परामर्शदात्री परिषद टीएसी की छब्बीसवीं बैठक हुई। इसमें टीएसी द्वारा कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। इस बैठक में लुगु पहाड़ पर हाइडल पंप्ड स्टोरेज प्रोजेक्ट को किसी भी हाल में स्थापित नहीं होने दिए जाने का निर्देश दिया गया। बैठक में प्रोफेसर स्टीफन मरांडी की अध्यक्षता में गठित उप समिति के कार्यकाल को अगले एक वर्ष के लिए अवधि विस्तार दिए जाने संबंधी प्रस्ताव पर सहमति दी गई। बैठक में जनजातीय परामर्शदात्री परिषद टीएसी द्वारा सीएनटी एक्ट के अंतर्गत 26 जनवरी 1950 के समय राज्य के भीतर जो जिले और थाने स्थापित थे, उन्हीं को जिला और थाना मानते हुए धारा 46 के तहत जमीन खरीद बिक्री के लिए मान्यता प्राप्त किए जाने का निर्णय लिया गया। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि आदिवासी जमीन की खरीद बिक्री को लेकर थाना क्षेत्र की बाध्यता को लेकर जांच पड़ताल के बाद नए नियम बनेंगे। अग्निशमन विभाग में संविदा पर भरे जाएंगे खाली पद। अग्निशमन विभाग में संविदा पर बहाली कर वरिष्ठ पद भरे जाएंगे, इसकी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इसमें राज्य अग्निशमन पदाधिकारी, अपर राज्य अग्निशमन पदाधिकारी, प्रमंडलीय अग्निशमन पदाधिकारी, सहायक प्रमंडलीय अग्निशमन पदाधिकारी के पद शामिल हैं। इन पदों पर संविदा पर बहाली के पीछे भी विभाग का तर्क है, जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये सभी पद प्रोन्नति से भरे जाने वाले पद हैं, सीधी बहाली का प्रावधान नहीं है। बता दें, अग्निशमन विभाग में उन्नीस सौ नवासी के बाद से अब तक बहाली नहीं हो सकी। करीब चौंतीस वर्ष से कोई बहाली नहीं होने से इन पदों पर प्रोन्नति के लायक विभाग में कोई पदाधिकारी ही नहीं बचा है।
Jharkhand शराब घोटाला 20 से अधिक लोगों को ईडी ने जारी किया समन। Jharkhand में शराब नीति 2021 हासिल करते हुए मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने 20 व्यक्तियों को पूछताछ के लिए समन जारी किया है। ईडी ने देवघर, जामताड़ा और गोड्डा से जुड़े लोगों को समन भेजा है। ईडी ने जिन्हें समन भेजा है वे शराब कारोबारी योगेंद्र तिवारी के सहयोगी हैं। समन जारी किए गए व्यक्तियों से 18 नवंबर से हर दिन पूछताछ होगी। ईडी से मिली जानकारी के अनुसार जिन जिन लोगों के जमीन और बालू कारोबार में योगेंद्र तिवारी के साझेदार के तौर पर नाम आए हैं, ईडी ने उन सभी को समन किया है। ईडी अधिकारियों के मुताबिक रोजाना ही शराब केस में किसी न किसी संदिग्ध से पूछताछ हो रही है। सभी का बयान पीएमएलए 50 के तहत दर्ज कराया जा रहा है। उत्तरकाशी टनल हादसा, रेस्क्यू में देरी से परिजनों की बढ़ी चिंता। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट की टनल के अंदर मलबे में फंसे झारखंड के श्रमिकों के परिजनों का सब्र छलक रहा है। टनल में फंसे 40 में से 15 मजदूर झारखंड के हैं। उनके रेस्क्यू में हो रही देरी ने घर वालों की चिंता बढ़ा दी। बता दें, झारखंड के अफसरों की एक टीम उत्तरकाशी में मौके पर मौजूद है और पल पल का अपडेट ले रही है। Ranchi के ओरमांझी प्रखंड के खीराबेड़ा गांव के तीन श्रमिक अनिल बोदिया, राजेंद्र बेदिया और सुकराम बेदिया भी सुरंग में फंसे हुए हैं। Cm Hemant को Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस समारोह के लिए आमंत्रण। Cm Hemant सोरेन से बुधवार को Jharkhand मंत्रालय में Jharkhand विधानसभा के प्रभारी सचिव सैयद जावेद हैदर ने मुलाकात की। इस अवसर पर उन्होंने मुख्यमंत्री को 22 नवंबर को आयोजित होने वाले Jharkhand विधानसभा के तेईसवीं वर्षगांठ समारोह में सम्मिलित होने के लिए आमंत्रित किया। आपको बता दें कि 22 नवंबर को Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस मनाया जाएगा और समारोह में चयनित उत्कृष्ट विधायक को सम्मानित भी किया जाएगा। वहीं 23 नवंबर को सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे। शाम में गीत संगीत की महफिल सजेगी। इसमें Jharkhand समेत देश के प्रसिद्ध कलाकार जादुई आवाज से लोगों को मंत्रमुग्ध करेंगे। मुकदमा लड़ने के लिए मुफ्त वकील उपलब्ध कराएगा झालसा। अगर आप किसी विवाद में फंसे हुए हैं या फिर कोर्ट से नोटिस मिला है तो घबराने की जरूरत नहीं है। इस स्थिति में अब आपकी मदद Jharkhand विधिक सेवा प्राधिकार झालसा करेगी। एक ओर जहां झालसा की ओर से लोगों को मुफ्त में कानूनी सलाह दी जाती है, वहीं अब लोगों को किसी प्रकार का केस लड़ने के लिए मुफ्त में वकील भी उपलब्ध कराया जा रहा है। इसके लिए 24 जिलों की निचली अदालतों में 120 कानूनी एवं बचाव अधिवक्ता की नियुक्ति की गई। इसमें एक चीफ एलएडीसी, सहायक एलएडीसी और तीन अन्य सहयोगी शामिल हैं। हाल ही में झालसा की ओर से सभी को ट्रेनिंग भी प्रदान की गई। इसके बाद सभी नियुक्त वकील निची अदालतों में काम करने लगे हैं।
2015-16 में नियुक्त प्राथमिक टीचरों को प्रोन्नति के लिए पास करना होगा टेट। वर्ष 2015-16 में नियुक्त इंटर प्रशिक्षित प्राथमिक शिक्षकों को प्रोन्नति के लिए कक्षा छः से आठ के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार द्वारा प्राथमिक शिक्षकों की प्रोन्नति को लेकर 14 नवंबर को जारी दिशा निर्देश में इसका उल्लेख किया है। बता दें, वर्ष 2015-16 में नियुक्त शिक्षक इसका विरोध कर रहे हैं। सचिव ने मद्रास उच्च न्यायालय तथा एनसीटीई द्वारा दिए गए मार्गदर्शन का आधार मानते हुए 2012 में गठित नियुक्ति नियमावली के अंतर्गत नियुक्त इंटर प्रशिक्षित शिक्षकों को आगे की प्रोन्नति हेतु कक्षा छः से आठ हेतु टेट उत्तीर्ण होने की अनिवार्यता लागू करने को कहा। यह अनिवार्यता इसके पूर्व नियुक्त इंटर प्रशिक्षित शिक्षकों पर लागू नहीं होगी। पीएम मोदी की सुरक्षा में हुई चूक का हेमंत सरकार ने मांगी रिपोर्ट। राज्य स्थापना दिवस के दिन राजभवन से बिरसा मुंडा म्यूजियम जाने के क्रम में प्रधानमंत्री के कारकेट के सामने आई महिला का मामला गंभीर बना हुआ है। यह सवाल खड़ा हुआ है कि इतनी पुख्ता सुरक्षा के बावजूद यह चूक क्यों हुई। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट के आधार पर राज्य सरकार ने पुलिस मुख्यालय से इस सुरक्षा में चूक प्रकरण पर पूरी रिपोर्ट मांगी है ताकि संबंधित जिम्मेदारों के विरुद्ध ठोस निर्णय लिया जा सके। पुलिस मुख्यालय स्तर पर इस प्रकरण में Ranchi के डीआईजी ने जांच रिपोर्ट मांगी थी, जो मिल गई है। रिपोर्ट में चूक के बिंदु पर दिए गए तर्क की पुलिस मुख्यालय में समीक्षा हो रही है। आदिवासियों की जमीन खरीद बिक्री में थाने की बाध्यता होगी खत्म। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम सीएनटी 1908 के तहत आदिवासियों की आपस में जमीन खरीद बिक्री में वर्तमान थाना क्षेत्र की बाध्यता खत्म होगी। गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई Jharkhand जनजातीय परामर्शदात्री परिषद टीएसी की बैठक में इस पर व्यापक चर्चा हुई है। टीएसी की बैठक में थाना क्षेत्र की बाध्यता की पूरी तरह जांच पड़ताल कर आदिवासियों के जमीन खरीद बिक्री के नियम बनाए जाने का निर्णय लिया गया। बता दें, बैठक के बाद मीडिया को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि टीएसी का मानना है कि आदिवासियों की जमीन खरीद बिक्री में थाना क्षेत्र की बाध्यता लागू है। सारंडा के जंगलों में छिपे नक्सलियों के खिलाफ ऑपरेशन तेज। सारंडा में नक्सल गतिविधियों की खबर के बाद पुलिस प्रशासन व सीआरपीएफ ने गतिविधियां तेज की है। 16 नवंबर को भारतीय वायुसेना के एक हेलीकॉप्टर ने सारंडा जंगल में दर्जनों चक्कर लगाकर मेघा हातुबुरु स्थित खेल मैदान में दोपहर लगभग दो बजे लैंड किया। हेलीकॉप्टर में कई सीआरपीएफ के जवान व पदाधिकारी मौजूद थे, लेकिन लैंड करने के बाद भी हेलीकॉप्टर से कोई पदाधिकारी या जवान उतरे नहीं तथा लगभग दो मिनट बाद हेलीकॉप्टर ने फिर उड़ान भरी।
छठ पूजा के बाद स्कूलों में शुरू होगी प्री बोर्ड परीक्षाएँ। छठ महापर्व के समाप्त होने के बाद सीबीएसई स्कूल बोर्ड परीक्षा की तैयारी शुरू कर देंगे। स्कूलों में प्री बोर्ड परीक्षाएँ शुरू होगी। कुछ स्कूलों में दो प्री बोर्ड होंगे तो कुछ एक परीक्षा ही आयोजित करेंगे। कई स्कूल मॉक टेस्ट का भी आयोजन करेंगे। छठ पूजा के बाद से परीक्षा शुरू होगी। बता दें, डीपीएस Ranchi में 25 नवंबर से परीक्षा शुरू होगी। वहीं बारहवीं के लिए प्री बोर्ड पहले ले लिया जाएगा। इसके बाद दसवीं की परीक्षा एक दिसंबर से होगी। मनन विद्या में 28 नवंबर से और जेबीएम श्यामली में दिसंबर पहले हफ़्ते में प्री बोर्ड का आयोजन होगा। प्रधानमंत्री के काफिले की सुरक्षा घेरा टूटने पर सरकार को घेरा। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी व नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफिले में सुरक्षा घेरा टूटने पर राज्य सरकार को घेरा है। नेता प्रतिपक्ष ने जहाँ एनआईए से जाँच की मांग की, वहीं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने उच्च स्तरीय जाँच की मांग की है। बता दें, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि भारत के प्रधानमंत्री की गाड़ी के ठीक सामने किसी व्यक्ति का अचानक से आ जाना सुरक्षा की भारी चूक है। हमारा देश पहले भी कई बड़े हादसे देख चुका है, ऐसे भी यह चूक नज़रअंदाज के योग्य बिल्कुल भी नहीं। बाबूलाल मरांडी ने मांग किया है कि हेमंत सोरेन इस पूरे प्रकरण की उच्च स्तरीय जाँच कराए, क्योंकि जो राज्य अपने प्रधानमंत्री को ढंग से सुरक्षा नहीं दे सकता, वो आम आदमी को क्या सुरक्षा देगा। राज्यपाल ने sarna dharma code पर पीएम से नहीं की बात, झामुमो। सत्तासीन झारखंड मुक्ति मोर्चा झामुमो ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दो दिवसीय दौरे के बाद गुरुवार को कई आरोप लगाए हैं। झामुमो के महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि राज्यपाल को मेजबानी के दौरान पीएम मोदी को sarna dharma code समेत अन्य हित के मुद्दों से अवगत कराना चाहिए था। उन्होंने दावा किया कि पीएम मोदी राज्य को डिस्टर्ब करने के लिए आए थे। आदिवासी मूलवासी को कोई डमरू नहीं बना सकता। पहले सीबीआई, आयकर और ईडी को लगाया और अब डिस्टर्ब करने के लिए पीएम खुद आए। नहाए खाए के साथ आज से शुरू होगा छठ महापर्व। लोक आस्था का पावन पर्व छठ शुक्रवार को नहाए खाए के साथ शुरू होगा। सूर्य उपासना का चार दिवसीय छठ महापर्व के पहले दिन शुक्रवार को नहाए खाए, शनिवार को खरना, रविवार को संध्या अर्घ व सोमवार को उगते भगवान भास्कर को अर्घ दिया जाएगा। बता दें, छठ पर्व की तैयारी जोर शोर से चल रही है। व्रती जहाँ पूजा की तैयारी में जुट गए हैं, वहीं समिति की ओर से छठ घाटों की साफ सफाई कराई जा रही है। फल प्रसाद की दुकानें सजने लगी है। छठ गीतों से माहौल भक्तिमय होने लगा है।
अर्जुन मुंडा के घर हजारों लोगों ने काली पूजा का प्रसाद ग्रहण किया। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा के घोड़ा बांध स्थित आवास में आयोजित काली पूजा के महाप्रसाद में हजारों लोगों ने प्रसाद ग्रहण किया। इनमें राजनेता, प्रशासनिक अधिकारी, कारपोरेट जगत के अधिकारी, उद्योगपति, व्यवसायी, समाजसेवी और अन्य गणमान्य लोग शामिल थे। गुरुवार को सुबह दस बजे से लोगों के आने का सिलसिला शुरू हो गया था, जो देर शाम तक जारी रहा। इसमें आम से लेकर खास सभी शामिल थे। इस दौरान केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी, जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय, टाटा स्टील के बीपी सी ए चाणक्य चौधरी भी मौजूद थे। जैक बोर्ड दसवीं की ऑनलाइन फॉर्म भरने की तिथि जारी। जैक बोर्ड दसवीं की परीक्षा फरवरी 2024 में होनी है। परीक्षा के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है। फॉर्म भरने की तिथि 2 दिसंबर तक है। परीक्षा शुल्क जमा करने की तिथि 6 दिसंबर है। छात्र चालान के माध्यम से इसे जमा कर सकते हैं। वहीं विलंब शुल्क के साथ परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि 3 दिसंबर से 9 दिसंबर तक है। बैंक चालान से शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 12 दिसंबर निर्धारित है। गोड्डा में काली प्रतिमा विसर्जन के दौरान भिड़े दो गुट। झारखंड के गोड्डा जिले के पथरा में काली पूजा प्रतिमा विसर्जन के दौरान दो गुट के बीच हुए संघर्ष में एक दर्जन से ज़्यादा लोग घायल हो गए। बीच बचाव के लिए आई पुलिस टीम पर भी इस दौरान हमला किया गया। एक पुलिस दरोगा भी हमले में घायल हो गए। इस दौरान पुलिस की एक गाड़ी भी क्षतिग्रस्त कर दी गई। घटना बीती रात की है। बताया गया है कि मूर्ति विसर्जन के लिए युवकों का एक समूह जा रहा था, तब दूसरे समूह के साथ विवाद होने पर दोनों ओर से लाठी डंडे चलने लगे। पत्थरबाजी भी हुई है। युवकों के दो गुटों के बीच दुर्गा पूजा के वक्त भी विवाद हुआ था। पुरानी रंजिश को लेकर वे एक बार फिर से भिड़ गए हैं। मैट्रिक इंटर के सर्टिफिकेट डिजी लॉकर में upload. Jharkhand academic council JAC ने वर्ष 2023 तक के मैट्रिक व इंटर का सर्टिफिकेट डिजी लॉकर में अपलोड कर दिया है। विद्यार्थियों के मार्कशीट माइग्रेशन के साथ साथ पासिंग सर्टिफिकेट को अपलोड कर दिया गया है। जैक ने यह कार्य चरणबद्ध तरीके से किया है। पहले वर्ष 2015 तक सर्टिफिकेट अपलोड किया गया। इसके बाद दूसरे चरण में वर्ष 2018, फिर 2021 तक का और अब 2023 तक का प्रमाण पत्र अपलोड कर दिया गया है। अब जैक द्वारा रिजल्ट जारी होने के बाद प्रति वर्ष नियमित रूप से सर्टिफिकेट डिजी लॉकर में अपलोड कर दिए जाएंगे। विद्यार्थी अब अपना प्रमाण पत्र डिजी लॉकर से डाउनलोड कर सकेंगे। इसके अलावा प्रमाण पत्र का सत्यापन भी ऑनलाइन हो सकेगा।
छठ महापर्व से पहले बिहार जाने वाली ट्रेनें फुल। नहाय खाए के साथ शुक्रवार से छठ महापर्व का शुभारंभ होने जा रहा है। इसके पहले ही बिहार और पूर्वांचल के प्रवासी झारखंड से अपने गांव जाने के लिए बेताब हैं। Ranchi से बिहार जाने वाली ट्रेनों में इतनी भीड़ है कि लोग गेट पर लटक कर जाने के लिए मजबूर हैं। लोग किसी भी तरह छठ पर्व पर अपने घर पहुंच जाना चाहते हैं। ट्रेनों में भीड़ इतनी है कि लोग एक दूसरे के ऊपर चढ़कर आगे बढ़ रहे थे। यहां तक कि स्लीपर क्लास की स्थिति भी जनरल डिब्बों जैसी ही थी। जनरल डिब्बों में पैर रखने तक की जगह नहीं। गेट पर लोगों की भीड़ का आलम यह था कि लोग ट्रेन में चढ़ भी नहीं पा रहे थे। जमशेदपुर एमजीएम अस्पताल में नवजात की चोरी का मामला। एमजीएम अस्पताल के गायनिक वार्ड से बुधवार दोपहर तीन बजे एक नवजात की चोरी हो गई। इससे पूरे अस्पताल में अफरा तफरी मच गई। अधीक्षक ने पुलिस को सूचना भी दे दी। पुलिस ने खोजबीन शुरू की तो देर रात ग्यारह बजे नवजात को बरामद कर लिया गया। पुलिस ने एक महिला को हिरासत में लिया है और पूछताछ में उसने बताया है कि वह बच्चे को दूध पिलाने घर ले गई थी। उसकी निशानदेही पर अन्य तीन महिलाओं को भी हिरासत में लिया गया। रात ग्यारह बजे जवाहर नगर रोड नंबर बारह की रहने वाली सबाना नामक महिला बच्चे को लेकर एमजीएम पहुंची और उसे उसकी मां को दे दिया। झारखंड में बारिश के आसार। झारखंड में बारिश के आसार हैं। राज्य के पूर्वी भागों में हल्की बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार राज्य के पूर्वी एवं मध्य भागों में अगले दो दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में धीरे धीरे दो से तीन डिग्री की वृद्धि हो सकती है। झारखंड में 17 नवंबर को आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे और मौसम शुष्क रहने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो 18, 19 और 20 नवंबर को आसमान मुख्यतः साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहेगा। वहीं 21 और 22 नवंबर को भी आसमान मुख्यतः साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहने की संभावना व्यक्त की गई। आपको बता दें कि महापर्व छठ का शुभारंभ 17 नवंबर से हो रहा है। साइन कॉलेज ऑफ नर्सिंग के छात्र सड़क पर उतरे। Abdur Razzaq Ansari Shine college of nursing के बीएससी नर्सिंग तृतीय वर्ष के छात्र शुभम कुमार बाईस वर्षीय ने बुधवार की रात करीब साढ़े दस बजे कॉलेज परिसर स्थित कमरे में पंखे के सहारे फांसी लगाकर आत्महत्या करने का प्रयास किया। कॉलेज प्रबंधन द्वारा तुरंत शुभम कुमार को मेदांता अस्पताल पहुंचाया गया। अस्पताल में इलाज कर रहे डॉक्टर आनंद कुमार झा के अनुसार शुभम कुमार खतरे से बाहर है। झारखंड समेत पाँच राज्यों के उनचालीस कोल ब्लॉक की नीलामी प्रक्रिया शुरू। झारखंड समेत पाँच राज्यों के उनचालीस कोल ब्लॉक की नीलामी की प्रक्रिया शुरू हो गई है। स्वयं कोयला मंत्री ने दो दिन पहले नीलामी की प्रक्रिया शुरू की।
मंत्री ने मौके पर कहा है कि कोल ब्लॉकों की नीलामी का उद्देश्य 2025-26 तक कोयला आयात को पूरी तरह रोकना है। मौके पर मौजूद आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि कोयला आयात रोकने के लिए मंत्रालय ने कोल इंडिया की अनुषंगी कंपनियों को 2023 तक भूमिगत कोयला उत्पादन 100 मिलियन टन करने का निर्देश भी दिया है। नीलामी की जा रही उनचालीस खदानें झारखंड, उड़ीसा, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल और बिहार की है। धोनी के शहर में लीजेंड क्रिकेटरों का लगेगा जमावड़ा। महेंद्र सिंह धोनी के शहर में लीजेंड क्रिकेटरों का जमावड़ा लगने वाला है। जेएससीए स्टेडियम में लीजेंड लीग क्रिकेट 2023 का 18 नवंबर को आगाज होने जा रहा है, जो 9 दिसंबर तक चलेगा। देश के पाँच शहरों में इस लीग का आयोजन होना है। Ranchi के जेएससीए ग्राउंड में होने वाले मैच के लिए टिकटों की बिक्री शुरू हो गई है। टिकट की न्यूनतम कीमत दो सौ उनचास रुपये है। अगर आप चाहे तो पेटीएम पर भी टिकट बुक करा सकते हैं। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.